Hi Parents, Welcome to the Growing Moms Kids Together Channel आज हम बात करने वाले हैं बुक्स के बारे में जो वन ओप बेस्ट एक्टिविटीज है पैरेंट्स एंड किट्स के बीच में बिकॉस बुक्स जब हम पढ़ते हैं तो बच्चे उस चीज को ग्रास्प करते हैं आइडेंटिफाय करते हैं इमाजिनेशन करते हैं ये सारी चीजे करने के लिए उन्हें एक सम्सेपरेट टाइम चाहिए होता है जैसे अगर आप बुक्स को इंट्रूस करना चाहते हो बच्चों के लिए बच्चों के शेडूल में तो आफ्टर दे फाइड तो सिक्स मेंथ आप बुक्स को इंट्रूस करवा सकते हो अबसे पहले हम बच्चों को एबी सीडी बुक ही इंट्रूस करवाते हैं एफ़ एपल बी फॉर बॉल एपल साउंड कैसे आता है बॉल साउंड कैसे आता है एफ या आप जितना भी आपका एबी सीडी रिरेटेड तो अलफाबेट्स है वो आप बच्चों को प्रॉपर सिखाते हो सेकेंड बुक है वो है नमबरीन बुक यहाँ पे भी आप बच्चों को बन तो थी बुक्स में आप वन तो थी यह बच्चों को बढ़ाते हो इसमें आपको वन फॉर टेडी बियर्ड, टू फॉर शूज, त्री फॉर टी शिर्ट, वन तो थी है आप बच्चों के फिंगर्स के साथ इनको आप सिखा सकते हो यह प्रॉपर ली आप यूज कर सकते हो और यह बुक्स को आप कही पर भी कैरी कर सकते हो साथ में अगर आप कही पर जा रहे हो तो बिक यह बहुत ही स्मॉल पार्ट, छोटे चोटी बुक्स है, पैकेज बुक है अनादर बुक है अपोसेट बुक, यहाँ पर डेली अक्टिवटीज के बारे में ही वर्स आप को दिये है यह बिक है, यह स्मॉल है, आफ्टर दैट यह लाइट हेवी है आप प्रॉपरली बच्चों को साथ लेफ्ट कौन सा होता है, राइट कौन सा होता है जैसे यह टॉल है, यह शॉट है, यह सारी चीज़े आप बच्चों को इंट्रिजूस करवा सकते हो डे कैसे होता है, नाइट कैसे होता है और उसके अलावा भी उन्होंने इच्छी है, अगर बच्चों को साथ अगर आप सिखाते हो यह एक्टिप्टीज के साथ, आप उनको सिखाते हो, यह बहुत अच्छा है अगर वेजिटेबल स्पूप के बार में बात करेंगे जो हमारे गर पेstr समजी आती है उसके साथ आगर आप बच्चों को सिखाते हो गए तो यह बहुत अच्छी है वेजिटेबलस हो और वाइन एनिमल्स हूँ या बर्ड्स हूँ इसके बारे में अगर आपको इन्फरमेशन बच्चो को देना है तो आप एक छोट आप बच्चो को साउं के साथ क्लिप्स के साथ आप उनको सिखा सकते हो यह चीज बहुत जल्दी वो क्राप्स करते है अगर डिफरेंट टैप आप उनको साउंड दिखें उसके हंडवा ओल इन वन बुक आप ले सकते हो जिसमें सारी इसमें आपको बेसिक सारी चीज़े आपको मिल जाएगी अगर आप बुक का थिखनेस भी दिखेंगे बहुत अच्छा है बुक्स में बहुत अच्छी है यह पर दो रैमिंग्स भी आपको मिलता है twinkle twinkle little star rain rain go away and बच्छों को अच्छा लगता है after the small book आपको बड़ा बुक उनको आप introduce करवाते हो यह बुक में सबसे पहले आपको alphabet आता है A to Z alphabet with pictures with spelling आपको आता है after numbers भी आते है one four three two four socks यहाप आप counting भी प्रॉपर सिखा सकती हो after Hindi वर्नमाला आता है जिसमें भी आपको English words भी बिलेंगे वहापे उन्होंने लिखा है spelling के साथ after that उन्होंने basic fruits के बारे में बताया है बनाना है grapes है strawberry है यह apple है उसी के साथ vegetables जो basic आप यूज करते हो onion be true फिर flowers है birds है आपको multiple चीज़े आपे मिलती है vehicles है body parts cloth and habits habits के बारे में information दी है good habits क्या होते है wake up in earlier brush or teeth यह basic जो sentence है उन्होंने वो भी provide किया है festivals के बारे में information दी है जो भी हमारे national symbols है या आप कितना पैसे के बारे में अगर आपको बताना हो और basic two rhyming के बारे में हम बात कर सकते हैं जिसमें twinkle twinkle little star rain rain go away बच्चों को आप यह सिखा सकते हो next book के बारे में अगर हम बात करेंगे वो है nursery rhyming यहाँ पे rhyming आपको दिये है बाबा ब्लैक शेप यहाँ आप Humpty Dumpty के बारे में अगर बात करना चाहते हो तो Humpty Dumpty set on a wall Humpty Dumpty hide a great fall यह आप song के तरह उनको सिखा सकते हो जो बच्चों बच्चे बहुत जल्दी करते हैं ट्विंकल ट्विंकल लिटियर स्टार यहाँ पे बहुत अच्छा उन्होंने करक कॉमिलिशन दिया है थिकनेज बहुत अच्छी है बुकी सीम दोनों books के पुच्चर कॉलटी बहुत अच्छी है दो थिन आपकी जो रैमिंग से वो सिमिलर है बढ़ उसके अलावा एडवांस भी है कुछ books में अलग है कुछ books में एडवांस भी है यहाँ पे rain rain go away के बातर हम करेंगे तो आप बच्चो को जब rain आती है तो आप चाते के साथ रहते हो चाता यूज करते हो पानी आता है तो बहुत सारे चीज़े आप उनको तो राइमिंग के साथ जब सिखाते हो तो बच्चे विजुलाइज करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, जब बारिश आ रही है, तो आप उनको बताते हो कि तो यह बहुत अच्छा है, इन चीज़ों के बच्चे समझने की कोशिश करते हैं, इन बुक्स के बच्चे विजुल करना बहुत अच्छे करते हैं, इन चीज़े होती क्या है, और एक चीज, मैं आपको परसनल यह रिक्वाइस करना चाहती हूँ, कि कोई भी बूक आप बच उनको थाइमतों सीखने के लिए आप एक साथ में सारी भुक्स को नहीं दे सकते हो। कोई एक रायमिन दो बुख दो एक साथ में किचिए एक साथ अगर आप आप बुक्स को इंटर्डूस करोगे तो बख्ची थोड़े गन्फ्यूज होते है और उनको समझने के लिए थोड़ा टाइम लगता है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू सो मुच